इस वीडियो में आपको दिखाएंगे जूम वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग सॉफ्टवेयर को किस तरीके से windows 10 के अंदर डाउनलोड करके सेटअप करना है। तो जूम को डाउनलोड करने के लिए किसी भी ब्राउज़र ओपन कर लीजिए। मैं यहाँ पे गूगल क्रोम ओपन कर लिया एंड यहाँ पे एड्रेस बार के अंदर आपको सर्च करना होगा जूम लिख करके। सिंपल आप लिख देंगे जूम एंड यहाँ पे उसका लिंक जो है वो आपको देखने को मिल जाएगी यहाँ पे। एंड इसका जो डाउनलोड लिंक है, डायरेक्ट डाउनलोड लिंक यहाँ पे अवेलेबल है। तो सिंपली इस लिंक के ऊपर आप लोगों को क्लिक करना होगा एंड ये जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे डाउनलोड जो पेज है zoom dot U S slash download, ये पेज हम लोग डाउनलोड कर चुका हूँ, यहाँ पे आ चुका हूँ। एंड यहाँ पे आप देखिए zoom 64 bit, 32 bit and A R M ARM 64 bit. तो हम लोग जो है 64 बिट ये वाला लिंक जो है इसके ऊपर क्लिक करके डाउनलोड करेंगे। तो सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर देते हैं एंड इसका जो डाउनलोड प्रोसेस है वो शुरू हो जाती है यहाँ से। अब यहाँ पे कहाँ पे आपको डाउनलोड जो फाइल है, ई एक्स ई फाइल वो सेव करना है वो आपको दिखाना है। जैसे कि यहाँ पे हम लोग डेस्कटॉप के अंदर दिखा रहा हूँ एंड यहाँ पे सिंपली सेव के ऊपर हम लोग क्लिक कर देंगे एंड यहाँ पे देख सकते हो 104 एम बी का ये जो एप्लीकेशन है ये डाउनलोड हो चुका है एंड डेस्कटॉप के अंदर यहाँ पे आ चुका है। सिंपली इसके ऊपर आप लोगों को डबल क्लिक करना होगा एंड एक परमिशन मांगेगा, सिंपली आपको येस करना होगा एंड इसके बाद जूम जो है ये डाउनलोड जो है इंस्टॉल होने लगेगा। थोड़ा सा इनिशियलाइज प्रोसेस करेंगे देंगे, फिर जाके थोड़ा सा आपको रुकना पड़ेगा एंड ये इंस्टॉल हो जाएगी। इसके बाद इसका जो अकाउंट सेटअप प्रोसेस है वो भी दिखाएंगे, किस तरीके से अकाउंट सेटअप करना है, किस तरीके से ज्वाइन करना है, किस तरीके से एक रूम क्रिएट करना है। अगर आपको वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करना है किस तरीके से रूम क्रिएट कर सकते हो। 1 2 3 4 ये आपका पूरा की पूरा ऑफिस का जो ऑफिस का स्टाफ है उसको ले करके आप बेसिकली इसके अंदर वीडियो कॉल कर सकते हो। ये देख सकते हो अब जो है ये परमिशन मांग रहा है तो अब आपको येस करना होगा। ये बेसिकली विंडोज़ का परमिशन है। अब देखिए ये जूम जो है वो इंस्टॉल हमारा रेडी हो चुका है। अब यहाँ पे जो है डेस्कटॉप के अंदर ये जो जूम का पेज है वो आपको देखने को नहीं मिलेगा, आपको सिंपली सर्च करके आना होगा। यहाँ पे देख सकते हो ये है सर्च बार, सिंपली इसके अंदर जाके आप जूम सर्च करेंगे तो आपका जूम का जो एप्लीकेशन है वो आपको देखने को मिल जाएगा। देख सकते हो zoom work space, work place ये है। तो जूम ओपन करने के बाद, इंस्टॉल होने के बाद ये ऐसा कुछ दिखाई देगा and automatically keep Zoom work place app up to date. इसके ऊपर अगर आप चेक मार्क करके रखते हो तो ऑटोमेटिकली ये जूम जब भी इसका नया अपडेट आ जाएगा तो यहाँ पे अपडेट कर लेंगे, कर लेगा ये। तो वो आपको करना है, अगर आप करना चाहते हो तो ये कर, करके रखना सही है। फिर यहाँ पे डन के ऊपर आप लोगों को क्लिक करना होगा एंड यहाँ पे ज्वाइन ए मीटिंग, आप डायरेक्टली मीटिंग ज्वाइन, ज्वाइन कर सकते हो, एक नया अकाउंट क्रिएट कर सकते हो, ऑलरेडी अकाउंट है तो यहाँ पे साइन इन कर सकते हो। तो ये है साइन अप। एंड अगर आप डायरेक्टली साइन अप ना करके ज्वाइन ए मीटिंग के ऊपर क्लिक कर देते हो तो ऑब्वियसली यहाँ पे जो है मीटिंग आईडी एंड आपका नेम दे करके ज्वाइन के ऊपर क्लिक करना होगा। मीटिंग का जो आईडी होता है, पर्सनल लिंक होता है एंड पर्सनल लिंक नेम जो है वो यहाँ पे आप दे सकते हो। तो हम लोग वो नहीं करेंगे, डायरेक्टली किस तरीके से साइन अप करना है वो आपको दिखा देते हैं। ये देखिए साइन अप का प्रोसेस है ये। तो सिंपली साइन अप के ऊपर हम लोग क्लिक कर देते हैं एंड ये लोडिंग होने लगेगा। थोड़ा सा आपको जो है सब्र करना पड़ेगा जब इंस्टॉल करते वक्त जैसे किए थे। तो यहाँ पे आपको बर्थ ईयर देना होगा, जिस ईयर में आप जन्म लिए थे। फिर यहाँ पे कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करना होगा। यहाँ से आप जो है बेसिकली आपको ईमेल एड्रेस देना होगा। जैसे कि हमारा जो ईमेल एड्रेस है वो दे देता हूँ, official dot Abu Hasan at the rate Gmail dot com, ये दे दिया। फिर यहाँ पे कंटिन्यू के ऊपर आप लोगों को क्लिक करना होगा। जब आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये ईमेल को ऑब्वियसली ईमेल जो है इसके पास एक ओटीपी जाएगा एंड वो ओटीपी आपको देना होगा। एंड ओटीपी आप मोबाइल से भी ले सकते हो, क्योंकि ये जो ईमेल आईडी है ये मेरा मोबाइल के अंदर ऑलरेडी लॉग्ड इन है। तो ईमेल के अंदर जाके हम लोग देख लेते हैं। एंड ओटीपी आ चुका है, ओटीपी जो है यहाँ पे दे देते हैं 9365 एंड ये दे दिया। फिर यहाँ पे आपको वेरीफाई के ऊपर क्लिक करना होगा, ये है वेरीफाई, वेरीफाई के ऊपर क्लिक कर देंगे एंड यहाँ पे आपका नाम दे, नेम देना होगा। जैसे कि यहाँ पे हम लोग दे देंगे the Abu Hasan and last name दे देंगे, ये लास्ट नेम दे दिया। अब यहाँ पे आपको एक पासवर्ड देना होगा। पासवर्ड 8 कैरेक्टर्स का होना चाहिए, मिनिमम एक नंबर होना चाहिए, एक अपर केस लेटर होना चाहिए, एक लोअर केस लेटर होना चाहिए। जैसे कि यहाँ पे हम लोग पासवर्ड दे रहा हूँ, जैसे कि देखिए यहाँ पे हम लोग देंगे Digital Pundit, डिजिटल का डी कैपिटल है, डिजिटल, एंड यहाँ पे दे देंगे 3354 एंड यहाँ पे दे देंगे पंडित, ठीक है, एंड Digital Pundit ये दे दिया। ए का यहाँ पे एक स्पेशल कैरेक्टर देना था तो ए की जगह पे यहाँ पे एट द रेट दे दिया, ये हो गया। एंड फॉर एजुकेशन के लिए आप यहाँ पे चेक मार्क कर सकते हो, वो हम लोग नहीं करेंगे। फिर यहाँ पे कंटिन्यू के ऊपर हम लोग क्लिक कर देंगे एंड हमारा जूम का जो वर्क वर्क प्लेस है वो रेडी हो जाएगा। एंड यहाँ से आप डायरेक्टली वीडियो कॉल ज्वाइन कर सकते हो, ऑडियो कॉल कर सकते हो। अगर आपका पीसी में कैमरा नहीं है तो भी आप कर सकते हो। देख सकते हो यहाँ पे जूम का जो वर्क स्पेस है वो ओपन हो चुका है। यहाँ पे न्यू मीटिंग ज्वाइन का ऑप्शन है, अगर आप किसी भी मीटिंग में ज्वाइन करना चाहते हो इसके ऊपर क्लिक करना होगा एंड न्यू मीटिंग करना चाहते हो वो कर सकते हो। एंड इसके अंदर स्क्रीन शेयर स्क्रीन का ऑप्शन है, मतलब आपको स्क्रीन आप काफ़ी आसान तरीके से शेयर कर सकते हो। तो यहाँ पे न्यू मीटिंग के ऊपर हम लोग क्लिक कर देंगे एंड यहाँ पे न्यू मीटिंग जो है वो क्रिएट हो जाएगी, जैसे कि देख सकते हो। एंड जूम वर्क प्लेस ये देख सकते हो, join with computer audio and speaker and microphone, test speaker and microphone, test करना चाहते हो तो वो आप कर सकते हो। ये देख सकते हो स्पीकर टेस्ट हो चुका है, येस कर देंगे। एंड ये देखिए ऑडियो हम लोग टेस्ट कर रहा हूँ, सिंपली येस के ऊपर क्लिक कर देंगे एंड एंड टेस्ट ये कर दिया and join with computer audio पे क्लिक कर दिया। अब यहाँ पे हमारा जो वर्क स्पेस है वो रेडी हो चुका है। वीडियो अभी तक यहाँ पे क्लोज है क्योंकि इस पीसी में जो है कैम नहीं है। तो यहाँ से आप चैट कर सकते हो, पार्टिसिपेंट कौन कौन ऐड मतलब वो ज्वाइन किया उसको देख सकते हो। होस्ट टूल का काफ़ी सारा चीज़ या टूल्स देखने को मिल जाएगा, इसके अंदर ऐप्स देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको सिंपली वीडियो ऑन करना है, इसके ऊपर क्लिक करना होगा एंड ओके पे क्लिक करना होगा। अगर आपके पास कैमरा है तो यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। एंड ये जो ये जो मीटिंग है इसका डिटेल्स अगर आपको देखना है तो यहाँ पे देखिए ये शेयर का ऑप्शन है, यहाँ पे यहाँ पे शेयर के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना होगा एंड यहाँ पे आप जो है स्क्रीन शेयर कर सकते हो एंड यहाँ पे कैंसिल पे क्लिक कर देते हैं। फिर यहाँ पे मोर के ऊपर क्लिक कर देते हैं and white board reset to default view and यहाँ पे इसका जो लिंक है वो कहाँ पे है वो आपको ढूंढ के बता देता हूँ। ये देख सकते हो पार्टिसिपेंट जो है यहाँ पे एक ही पार्टिसिपेंट है, add profile picture rename and आपका ईमेल आईडी दे करके भी ज्वाइन कर सकते हैं, ऐसा बात नहीं है। फिर यहाँ पे host tool and suspend participant activity, lock meeting, enable meeting room, hide profile picture and ये सारे के सारे जो सेटिंग्स है वो आपको देखने को मिल जाता है। ये है चैट का ऑप्शन, अगर आप चैट ऐड करना चाहते हो कि कुछ कुछ चीज़ें लिखना चाहते हो वो आप लिख सकते हो। एंड ये देखिए इनवाइट लिंक यहाँ पे आपको अवेलेबल देखने को मिल जाता है। ये है पार्टिसिपेंट, यहाँ पे है, यहाँ पे जो एरो दिखा रहा है सिंपली इस एरो के ऊपर क्लिक करना होगा एंड यहाँ पे invite and copy invite link, alt shift I ये प्रेस करेंगे तो कॉपी हो जाएगी। एंड किसी के पास अगर आपको भेजना है कहीं पे भी तो यहाँ पे सिंपली ये इसके पास वो ये वाला जो लिंक है वो आप भेज सकते हो एंड यहाँ से डायरेक्टली किसी ने भी इसके अंदर ज्वाइन कर सकते हैं। एंड इसको अगर आप लॉक करना चाहते हो या ये देख सकते हो लॉक मीटिंग, मीटिंग लॉक कर सकते हो ताकि दूसरा किसी ने अगर दो तीन लोग ऐड हो गए तो उसके बाद लॉक करना चाहते हो तो यहाँ पे लॉक मीटिंग के ऊपर क्लिक कर दीजिए तो मीटिंग लॉक हो जाएगी। अगर किसी के पास इन्वाइटेशन लिंक भी होगा तो भी वो ज्वाइन नहीं कर पाएगा। तो इसी तरीके से बेसिकली जूम को डाउनलोड करके पीसी के अंदर windows 10 के अंदर आप सेटअप कर सकते हो।